आज हम यही ट्यूटोरियल्स में दो सीटिंग पोजीशन का मैं फिगर बनाऊंगी। पहला वाला है बिल्कुल फ्रंट की ओर बैठे हुए हैं, सिर थोड़ा आगे को झुका हुआ है। इसके लिए मैं पहले बीच में एक सेंटर लाइन खींचूँ, दोनों साइड से मैंने बराबर का डिस्टेंस का दो लाइन मैंने खींच लिया। और पहले भी मैं आप लोग को ट्यूटोरियल्स में यही बताई थी कि सबसे पहले हेड को हमें शेप कर देना चाहिए और हेड जो है आगे की ओर थोड़ा सा झुका हुआ है। ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया सेकंड, ये आपका थर्ड, ये आपका फोर्थ। इसमें थोड़ा सा ऐसा हो रहा है, मैं आपको बता रही हूँ। ये फिफ्थ है, यहाँ पर आपके सिक्स्थ हो रहे हैं, ये लीजिए, ये सेवेंथ हो रहे हैं, अब यहाँ एट और नीचे नाइन्थ। चूँकि ये बैठे हुए हैं तो पोजीशन जो है वो इसी टाइप के हैं, ठीक है। तो इसलिए, और मैंने पहले भी बोली थी कि सारी ड्राइंग, कोई भी ड्राइंग आप जब पेपर में कर रहे हैं उसका एक लाइट पेंसिल से पहले रफ स्केच बना लीजिए, फिर आप डार्क से कीजिएगा, क्योंकि कैमरा में अच्छा से आए, आपको भी समझ में इजी हो, इसीलिए मैंने पहले लाइट पेंसिल से मैंने की थी, अब मैं डार्क पेंसिल से कर रही हूँ। देखिए, ये लीजिए, यहाँ से चेस्ट हो गया। सेकंड में आपको पता ही है कि अपर आर्म्स के अपर साइड होते हैं और चेस्ट के आ, ये देखिए, ये हो गया। थर्ड पॉइंट्स हो रहे हैं आपके एल्बोज, ये आपका थर्ड पॉइंट हो रहे हैं। फोर्थ आपके जा रहे हैं दोनों रिस्ट, क्योंकि दोनों हाथ जो है एक साथ में जुड़ा हुआ है, सो यहाँ से हम बेंड कर देंगे दोनों हाथ एक साथ में ऐसे टाइप के, ठीक है। अब फिफ्थ पॉइंट जो है वो नी पॉइंट हो रहे हैं, ये देखिए फिफ्थ पॉइंट जो हो रहे हैं ये नी पॉइंट हो रहे हैं, ठीक है। सिक्स्थ पॉइंट जो हो रहे हैं ये प्राइवेट पार्ट से थोड़ा सा नीचे जा रहे हैं। मैंने पहले भी आप लोग को बताई थी कि फाइव और सिक्स के बीच में होती है। ये लीजिए, ये हो रहे हैं। सेवेंथ आपके जा रहे हैं लोअर लेग पे, ये लीजिए सेवेंथ जा रहे हैं आपके लोअर लेग पे, हाँ। और एट जा रहे हैं आपके एंकल, एट जा रहे हैं आपके एंकल एंड नाइन्थ जा रहे हैं आपके टोज पोर्शन। तो इसको मैं पहले रफ में बना रही हूँ, बाद में आप अपना हिसाब से उसको मसल दीजिए, आपके कपड़े दीजिए। आप अगर कोई मॉडल को देख के बना रहे हैं या कहीं पर देख के आप बहुत फास्ट आप बना रहे हैं या कोई पिक्चर देख के बना रहे हैं तो आप आराम से इसको आप कर सकते हैं। तो मैं अभी फिनिशिंग आपको नहीं दिखाऊंगी, फिनिशिंग का मैं अलग से आपका ट्यूटोरियल्स लूँगी, उस समय मैं आपको सिखाऊंगी।
ये देखिए, ये मैंने थोड़ा सा डार्क कर दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। और जो चेयर में बैठे हुए हैं तो चेयर को मैं थोड़ा सा डार्क कर दे रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि कहाँ पर चेयर है और किस पोजीशन में बैठे हुए हैं। ये हो गया आपका फर्स्ट फिगर, ठीक है, ये हो गया आपका फर्स्ट फिगर। अब हम लोग एक सेकंड फिगर को भी करूँगी। सेकंड फिगर में ये हो रहे हैं कि यहाँ पर भी चेयर में बैठे हुए हैं, लेकिन वो बहुत रिलैक्सिंग मूड में है। दोनों पैर क्रॉस लेग है, ये देखिए क्रॉस लेग है और थोड़ा सा टेढ़ा बैठे हुए हैं। पहले वाला जैसे फर्स्ट फिगर में स्ट्रेट था वैसे नहीं है, तो इसलिए इनका सिर थोड़ा ऊपर की ओर है, पहले वाले में थोड़ा झुका हुआ था। तो यहाँ पर मैं आपको वन टू थ्री फोर चार पॉइंट्स ही मैं आपको दिखाऊंगी, क्योंकि क्रॉस लेग है इसलिए मैं डिटेल्स में आपको दिखा नहीं पा रही हूँ। ये देखिए, और आपको मालूम ही है कि सबसे पहले हमें रफ में कर लेनी है, और यहाँ पे मैंने वही की थी, पर अभी मैं आप लोग को दिखाने के लिए डार्क पेंसिल से मैं उसको कर रही हूँ। तो मैंने पेंसिल जो यूज़ की थी, लाइट में मैंने फोर एच मैंने यूज़ की थी और डार्क के लिए मैंने एट बी यूज़ की थी। ये देखिए, एक पैर ऊपर चला गया, एक पैर नीचे, तो हेड के वहाँ पर फर्स्ट हो गया, ये हो गया आपका सेकंड, यहाँ थर्ड, यहाँ पर फोर्थ। मैं फोर्थ तक आपको दिखा रही हूँ, बाकी का मैं आपको शो नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि पोजीशन ही ऐसा है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब घर पे अच्छी ढंग से प्रैक्टिस किए होंगे। इस नवरात्रि में एक नई चीज़ सीखना होते हैं और यहाँ पर आपके कोई फीस नहीं, कुछ नहीं, आप तो ऐसे ही मैं आपको सिखा रही हूँ। और जितना आप प्रैक्टिस कीजिएगा उतना आपके लिए अच्छा होगा, उतना आप स्पीड से कर पाएंगे, परफेक्शन आएगा। जितना आप कीजिएगा उतना परफेक्शन आएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि थोड़ा सा करके आपको हो गया, नहीं, आज भी हम सभी आर्टिस्ट प्रैक्टिस करते रहते हैं, प्रैक्टिस से ही होते हैं। ये देखिए ऑलमोस्ट हो गया। अब जो नए व्यूअर्स हैं वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.